Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों मैं लेकर आ गई हूँ एपिसोड 10 की हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो चलिए दोस्तों देरी न करते हुए एपिसोड और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो एपिसोड 10 की शुरुआत में दिखाया जाता है कि लिंशी और जोंगजिन के स्कूल के विंटर हॉलीडेज खत्म हो जाते हैं। वहीं पे वो लोग जो है स्कूल जा रहे होते हैं। जोंगजिन अपने फ्रेंड्स के साथ जा रहा होता है कि तभी उसके फ्रेंड्स बोलते हैं कि हमने जो है सुना है कि तुम जो है लिंशी के घर गए थे विंटर हॉलीडेज के दौरान और तुम उसके घर भी रुके थे। जहाँ पे जो जोंगजिन है वो शियान की तरफ देखता है और कहता है कि मैंने तुमसे अपना मुंह बंद रखने के लिए कहा था ना, लगता है कि तुमने जो है सबके सामने बक दिया है। जहाँ पे जो शियान है वो फ्रेंड्स से बोलता है कि तुमसे मैंने कब कहा, तुम झूठ क्यों बोल रहे हो। जहाँ पे वो जो है पूरी पोल खोल देते हैं शियान की, कहते हैं कि हमने ये भी सुना है कि तुम जो है उसे मनाने गए थे वहाँ पे क्योंकि वो तुमसे नाराज़ थी। जहाँ पे जोंगजिन जो है शियान की तरफ गुस्से की नज़रों से देखता है। शियान जो है फिर से कहता है कि ये लोग जो है झूठ बोल रहे हैं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। जहाँ पे जो जोंगजिन है वो कहता है कि मुझे जो है मेरे दोस्तों पर विश्वास है, ये लोग सच बोल रहे हैं। फिर तभी हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे लिंशी और जो मियान है वो आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं कि अब जब पता चल गया है लिंशी को कि उसके भाई का दिल जो है जोंगजिन के अंदर नहीं है तो वो किस तरीके से उसे ट्रीट करे। जहाँ पे लिंशी कहती है कि अब से मैंने सोच लिया कि मैं अब उससे उसकी फ्रेंड बन के रहूँगी, लेकिन लिमिट में। पहले तो मैं उससे दोस्ती करने के लिए मर रही थी क्योंकि मुझे लगा था कि मेरे भाई का दिल उसके अंदर है, मैं उसके करीब रहना चाहती थी, लेकिन अब मैं उसके करीब नहीं रह सकती हूँ मियान। जहाँ पे मियान कहती है कि हाँ तुमने सही कहा। वहीं पे वो लोग जो ये डिसाइड करते हैं कि अब से वो जो है जोंगजिन से दूर रहेगी, लिमिट में रहेगी। और फिर सभी लोग जो है अपनी क्लास में पहुंच जाते हैं। जहाँ पे शियान जब देखता है कि लिंशी जो है मियान के साथ बैठी है उसकी डेस्क पर, तभी उससे क्वेश्चन करते हुए बोलता है कि लिंशी शायद तुम जो है गलत डेस्क पर बैठ गई हो, तुम्हें जो है जोंगजिन के साथ बैठना है। जहाँ पे लिंशी कहती है कि नहीं मैं सही डेस्क पर बैठी हूँ, अब से मैं मियान के साथ बैठूंगी और तुम जोंगजिन के साथ बैठोगे। तभी वहाँ पे जो शियान है थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। वहीं पे जोंगजिन भी काफ़ी हैरान हो जाता है। शियान जो है जोंगजिन के पास बैठ जाता है। फिर तभी शियान जो है मियान से पूछता है कि आखिर हुआ क्या है। वहीं पे वो अपने दोस्तों के साथ जो है लिंशी और जोंगजिन के खिलाफ जो है मतलब गॉसिप कर रहे होते हैं कि आखिर इन दोनों के बीच में फिर से क्या हो गया है, इन दोनों ने जो है सीट एक्सचेंज कर ली है। वहीं पे फिर जो लिंशी और जोंगजिन है वो सुन लेते हैं, तभी वो कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम सोच। और फिर थोड़ी देर बाद शिनकाई का जो फ्रेंड है वो लिंशी के पास भागा हुआ आता है काफ़ी हड़बड़ी में और लिंशी को जो है क्लास के बाहर लेकर जाता है। तभी लिंशी बोलती है कि क्या हुआ है, तुम इतने हड़बड़ा क्यों रहे हो। जब वो बोलता है कि शिनकाई जो है काफ़ी ज़्यादा सैड है क्योंकि टीचर ने उससे कहा है कि उसके मार्क्स जो है काफ़ी ज़्यादा ख़राब आए हैं, अगर उसके ऐसे ही मार्क्स आते रहे तो उसे जो है फिर से क्लास को रिपीट करना होगा, ये जो है उसके फ्यूचर के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहेगा और इसीलिए इस बार टीचर ने उसे वार्निंग दी है। इसी बात को सुनकर वो काफ़ी ज़्यादा उदास है। जहाँ पे लिंशी जो है क्लास में जा रही होती है शिनकाई के पास, वहीं पे हम देखते हैं कि शिनकाई जो है फुल एक्टिंग फॉर्म में आने के लिए अपने फ्रेंड से जो है ग्लिसरीन डलवा रहा होता है अपनी आंखों में ताकि वो रोने की एक्टिंग कर सके लिंशी के सामने।
वहीं पे लिंशी जैसी पहुंच जाती है तभी वो अपनी एक्टिंग शुरू कर देता है। वहीं पे लिंशी बोलती है कि क्या हुआ शिनकाई, तुम इतने सैड क्यों हो? जहाँ पे शिनकाई कहता है कि लिंशी बस मुझे अकेला छोड़ दो कुछ समय के लिए। जहाँ पे लिंशी जो है सच में उसे अकेला छोड़कर जा ही रही होती है कि तभी उसे दिखता है कि उसका प्लान जो है खराब हो रहा है। तभी वो कहता है कि अरे लिंशी तुम कहाँ जा रही हो? वहीं पे लिंशी उससे बोलती है कि तुम इतने उदास क्यों, उदास नहीं होना चाहिए तुम्हें। वहीं पे फिर वो समझ जाती है कि एक्टिंग कर रहा है। तभी वो कहती है कि मुझे लगता है कि तुम्हें जो है क्लास को रिपीट कर लेना चाहिए फिर से, क्या है ना तुम्हारे भले के लिए होगा, तुम्हारा फ्यूचर भी इससे अच्छा होगा। जहाँ पे वो कहता है कि लिंशी तुम क्या बोल रही हो? जहाँ पे लिंशी बोलती है कि मैं ठीक बोल रही हूँ। जहाँ पे शिनकाई को लग रहा होता है कि उसका प्लान खराब होने वाला है, तभी वो लिंशी से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि इस बार जो है तुम मुझे ट्यूशन दो ताकि मैं अच्छे से नंबर ला सकूँ। जहाँ पे लिंशी जो है उसके मार्क्स देखती है पहले तो, जहाँ पे उसके मार्क्स देखकर वो काफ़ी हैरान हो जाती है। तभी वो जो शिनकाई से कहती है कि मैं तुम्हें ट्यूशन पढ़ाने के बारे में सोचूंगी। और वहीं पे हम दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पे जोंगजिन जो है स्कूल के प्लेग्राउंड में बैठा होता है क्योंकि सॉन्ग उससे मिलने आई होती है। सॉन्ग उससे कहती है कि वो जो है कल शहर को छोड़कर जाने वाली है, इसलिए वो उससे और लिंशी से माफ़ी मांगने आई है। वहीं पे जोंगजिन जो है काफ़ी सैड हो जाता है क्योंकि उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता क्योंकि उसने सॉन्ग का दिल जो तोड़ा है, क्योंकि उसने कभी भी सॉन्ग को उस नज़रों से देखा ही नहीं जिस नज़र से सॉन्ग उसे देखती थी। उसने हमेशा सॉन्ग को एक फ्रेंड की नज़र से ही देखा है। फिर वहीं पे सॉन्ग जब जाने लग जाती है तो वो उससे कहता है कि तुम हमेशा अपना ख्याल रखना। वहीं पे सॉन्ग भी जाते हुए उसे कहती है कि जोंगजिन अब मुझे जो है गमी बियर बिल्कुल भी पसंद नहीं है, इसका मतलब ये है कि वो जो है मूव ऑन कर चुकी है। जोंगजिन सॉन्ग की ये बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे शाम को सभी बच्चे जो है स्कूल से जा रहे होते हैं सिवाय लिंशी और शिनकाई के। शिनकाई जो है लिंशी के बेंच पर ही बैठा होता है। तभी जोंगजिन कहता है कि चलो अब हमें भी चलना चाहिए लिंशी। तभी लिंशी कहती है कि सॉरी मैं नहीं जा सकती हूँ क्योंकि मुझे जो है शिनकाई को ट्यूशन देना है। तभी वहाँ पे जो जोंगजिन है वो कहता है कि ठीक है तुम मुझे ट्यूशन दे सकती हो, मैं तुम्हारा वेट करूँगा, हम दोनों साथ में ही घर चलेंगे लिंशी। तभी वहाँ पे शिनकाई जो है जोंगजिन को बताता है कि लगता है तुम्हें पता नहीं है कि लिंशी ने जो है डॉर्मेट्री में शिफ्ट कर लिया है, अब से वो तुम्हारे घर नहीं डॉर्मेट्री में ही रहेगी। जहाँ पे जो जोंगजिन है सुनने के बाद काफ़ी हैरान हो जाता है और उदास भी हो जाता है और फिर बेचारे को अकेले ही घर जाना पड़ता है लिंशी के बिना। वहीं पे जोंगजिन का जो है बिल्कुल भी दिल नहीं लग रहा होता है पढ़ाई में, उसका सारा ध्यान तो सिर्फ लिंशी और शिनकाई में होता है। वो सोच रहा होता है कि वो दोनों अकेले क्या कर रहे होंगे। और फिर नेक्स्ट डे भी दिखाया जाता है जहाँ पे लिंशी जो है शिनकाई को ट्यूशन दे रही होती है तो जोंगजिन भी जो है वहाँ पर ठहरने के बारे में कहता है। वो उनके बीच में जो है बीच बीच में टांग अड़ा रहा होता है जिसकी वजह से शिनकाई को गुस्सा आता है। तभी वो जो है उसे कुछ क्वेश्चंस पूछ लेता है जिसका जवाब जो है जोंगजिन एकदम फटाफट दे देता है। तभी उन दोनों के बीच में जो है बहस शुरू हो जाती है जिसे देखकर लिंशी को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है कि तभी वो गुस्से में जो है वहाँ से चली जाती है उन दोनों लड़ाकू विमान को ऐसे लड़ते हुए देखकर।
वहीं पे वो दोनों भी जो है लिंशी के पीछे पीछे जाते हैं डॉर्मेट्री में उसे छोड़ने के लिए। और वहीं पे जोंगजिन भी जो है अपने घर ना जाने की जगह शिनकाई के साथ जाता है, क्योंकि वहीं पे हमें पता चलता है कि जोंगजिन ने भी जो है डॉर्मेट्री में शिफ्ट करवा लिया है, वो भी शिनकाई के रूम में। वहीं पे शिनकाई और जोंगजिन जब पढ़ाई कर रहे होते हैं तो शिनकाई को काफी गुस्सा आ रहा होता है जोंगजिन को अपनी आंखों के सामने देखकर। तभी वहाँ पे शिनकाई जो है जोंगजिन से कहता है कि अगर मैं एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लेकर आया और मैं जीत गया तो तुम्हें जो है ये डॉर्मेट्री छोड़कर जानी होगी। तभी वहाँ पे जो जोंगजिन है वो इस चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है। फिर रात हो जाती है, दोनों जब सो रहे होते हैं तो जोंगजिन को जो है नींद नहीं आ पा रही होती है, वो काफ़ी इरिटेट हो रहा होता है, उसे काफ़ी गुस्सा हो रहा होता है सिर्फ और सिर्फ शिनकाई की वजह से, क्योंकि शिनकाई जो है काफ़ी खर्राटे ले रहा होता है, जिसकी वजह से जोंगजिन को नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही होती। तभी वहाँ पे जोंगजिन जो है अपने कानों में ईयरफोन्स लगाकर सो जाता है। फिर हम अगले दिन देखते हैं जहाँ पे शियान जो है मियान को अपने पैसों से खरीद कर लंच खिलाता है, क्योंकि मियान को जो है अपने पैसे जमा करने थे सिर्फ और सिर्फ कॉन्सर्ट की टिकट खरीदने के लिए। फिर वो चारों जैसे ही लंच कर रहे होते हैं टेबल पर बैठकर, तभी वहाँ पे जो जोंगजिन है वो सभी को बता देता है कि उसने भी जो है डॉर्मेट्री में शिफ्ट करवा लिया है। जहाँ पे मियान और लिंशी उससे पूछते हैं तो जोंगजिन उन्हें बताता है कि घर से स्कूल ट्रैवल करने तक उसका काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाया करता था, जिसकी वजह से वो अपनी पढ़ाई पे भी कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रहा था और ऐसे कैसे वो अपने गोल को पूरा कर सकता था, इसी वजह से उसने जो है डॉर्मेट्री में शिफ्ट कर लिया। और वहीं पे हम देखते हैं कि शिनकाई जो है एकदम सिंसियर बच्चे की तरह लंच करते वक्त भी पढ़ाई कर रहा होता है कि तभी वो जो है अपने टीचर के पास भागा हुआ जाता है और अपने टीचर वू से बोलता है कि टीचर मैं ऐसा क्या करूँ जो जोंगजिन से भी अच्छे नंबर ला सकूँ और फर्स्ट आ सकूँ। कि टीचर वू के गले में भी जो है ये सुनने के बाद तो पानी अटक जाता है। वहीं पे उनके बगल में जो है जोंगजिन की टीचर मिस सुन भी बैठी होती है, वो भी काफ़ी हैरान हो जाती है। तभी वो जो है काफ़ी एटीट्यूड के साथ कहती है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ऐसा जब भी हो सकता है या तो जोंगजिन क्लास में एब्सेंट हो एग्जाम के दौरान या फिर वो अपना एग्जाम आधा अधूरा छोड़ दे। कि तभी जो है शिनकाई को ये सुनने के बाद कुछ आइडिया आ जाता है, वो वहाँ से फुर हो जाता है। वो दोनों ये देखकर काफ़ी हैरान हो जाते हैं। फिर तभी पे मिस्टर वू जो है मिस सुन से जो है डेट पर जाने के लिए कहते हैं। वहीं पे मिस सुन जो बिल्कुल भी भाव नहीं देती है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे शिनकाई जो है लिंशी के पास पहुंच जाता है ट्यूशन लेने के लिए। वहीं पे जोंगजिन भी जो है बैठा होता है। तभी वो जो है लिंशी से कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आज जो है हम कुछ गेम खेलें, गेम के दौरान जो हारेगा लिंशी उसे पनिशमेंट देगी, वो भी सर पर डस्टर मारकर। फिर वहीं पे गेम जो है शुरू हो जाती है जहाँ पे लिंशी जो है दोनों से क्वेश्चन करती है कि तभी वहाँ पे जोंगजिन जो है पहला क्वेश्चन का आंसर सही देता है और शिनकाई जो है गलत देता है, जिसकी वजह से लिंशी जो है शिनकाई के सर पर डस्टर मारती है। फिर वहीं पे वो जो है दूसरा क्वेश्चन करती है, तभी वहाँ पे जोंगजिन जो है दूसरे क्वेश्चन का आंसर गलत देता है। वहीं पे शिनकाई जीत जाता है और दूसरी बारी में जोंगजिन के सर पर डस्टर पड़ता है। फिर लिंशी जब तीसरा क्वेश्चन करती है तो काफी अजीबोगरीब सा सवाल पूछती है, जिसकी वजह से दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं और दोनों ही गलत जवाब देते हैं। फिर लिंशी जो है दोनों के सर पर ही डस्टर मारती है, जिसकी वजह से चौक का पाउडर जो होता है वो उनके बालों में फैल जाता है।
और फिर अगले सीन में दोनों अपने डॉर्मेट्री में होते हैं। वो दोनों जो है बाथरूम में नहा रहे होते हैं क्योंकि उनके बालों में चौक के पाउडर लगने की वजह से काफ़ी गंदे हो चुके थे। वहीं पे जोंगजिन जब नहा रहा होता है तो शिनकाई जो है थोड़ी सी शरारत करने के बारे में सोचता है। तभी वो जो है अचानक से ठंडे पानी का टैप ऑन कर देता है, जिसकी वजह से जोंगजिन को काफ़ी ठंड लग जाती है। तभी वो बोलता है कि ये क्या कर रहे हो तुम, जहाँ पे शिनकाई काफ़ी मस्ती कर रहा होता है। तभी जोंगजिन भी सेम वैसे ही शिनकाई के साथ करता है, वो भी जो है ठंडे पानी का टैप ऑन कर देता है और इसी बीच इन दोनों के बीच में जो है ऐसी मस्ती मजाक चल रहा होता है।
और फिर हम अगले ही दिन देखते हैं जहाँ पे शियान जो है फिर से अपने पैसों से मियान को लंच करवाने के बारे में सोचता है कि उसे पता चलता है कि उसके पैसे जो है खत्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से दोनों को जो है सिंपल राइस खाने पड़ते हैं। वहीं पे सिंपल राइस खाने के बावजूद भी उन दोनों का पेट नहीं भरता है। दोनों सोचते हैं कि अब वो क्या करे कि तभी वहाँ पे शियान को जो है आइडिया आता है। शियान कहता है मियान से कि क्यों ना हम बाहर से स्नैक्स लाकर स्कूल में बेचें, इससे हम बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं और तुम्हारे कॉन्सर्ट की टिकट के लिए भी बहुत सारे पैसे इकट्ठे हो जाएंगे। जहाँ पे मियान जो है ये सुनने के बाद काफ़ी खुश हो जाती है। और फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे दोनों जो है बाहर से ढेर सारे स्नैक्स खरीद कर लेकर आ जाते हैं और अपने कपड़ों में छिपा रखे होते हैं कि तभी उसी दौरान जो है उन्हें मिस्टर शी दिख जाते हैं चेकिंग करते हुए। वहीं पे वो काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं कि अब वो अपने स्नैक्स क्लास में लेकर कैसे जाए बेचने के लिए, कि तभी उसी के दौरान उन्हें उनके फ्रेंड्स नज़र आ जाते हैं। वो लिंशी, जोंगजिन और अपने दोनों फ्रेंड्स को आवाज़ देते हैं। वहीं पे वो चारों जैसी पहुंच जा वो उन्हें बताते हैं कि हम लोग जो है छुप छुपा कर स्नैक्स लेकर आए हैं ताकि हम क्लास में बेच कर कुछ पैसे कमा सके। वहीं पे वो जो है उनके बैग में कुछ स्नैक्स छिपा कर रख देते हैं। वहीं पे वो जो है मिस्टर शी के सामने से निकल जाते हैं सिवाय म्यान और शियान के। वहीं पे शियान और म्यान जब जा रहे होते हैं कि उसी दौरान जो है मिस्टर शी उन दोनों को रोक लेते हैं। वहीं पे उन दोनों को जो है काफ़ी डर लग रहा होता है क्योंकि उन्होंने भी जो है स्नैक्स छिपा रखे होते हैं अपने कपड़ों में। उन्हें लग रहा होता है कि मिस्टर शी तो इन्हें पकड़ ही लेंगे। वहीं पे मिस्टर शी जो है शियान को डांट रहे होते हैं, जहाँ पे शियान को लग रहा होता है कि शायद उसके डैड ने उसे पकड़ लिया है, लेकिन मिस्टर शी तो उसे रात को मैगजीन पढ़ने के लिए डांट रहे होते हैं, जिसे सुनने के बाद तो शियान और म्यान काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और वहाँ से सेफली निकल जाते हैं। वो दोनों जैसी क्लास में पहुंचते हैं तो अपने स्नैक्स का खजाना खोलकर रख देते हैं और सभी स्टूडेंट्स को कहते हैं कि जिसको भी चाहिए ले सकते हैं। वहीं पे सारे स्टूडेंट्स जो है आकर उनके स्नैक्स खरीद लेते हैं, जिसके दौरान वो ढेर सारे पैसे कमा लेते हैं। वहीं पे शियान जो है अपने भी पैसे जो है म्यान को दे देता है, जिसे सुनने के बाद म्यान काफ़ी खुश हो जाती है। जहाँ पे शियान कहता है कि मेरे डैड के पैसे जो है मॉम ही संभालती है, तो तुम इन्हें ले सकती हो। तभी वहाँ पे मियान कहती है कि मैं तुम्हारे डैड के पैसे तो ले सकती हूँ, लेकिन मुझे तुम्हारी स्टेप मॉम बनने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है। जिसे सुनने के बाद लिंशी और उसके दोस्तों की हंसी निकल जाती है। फिर वो थोड़ी देर बाद देखते हैं कि वहाँ पे जोंगजिन तो है ही नहीं। जहाँ पे हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है शिनकाई और जोंगजिन जो है अपने रूम में बैठे होते हैं और पढ़ाई कर रहे होते हैं। वहीं पे शिनकाई के पैर में जो है काफ़ी चोट लगी होती है। वहीं पे जोंगजिन की भी थोड़ी तबीयत भी खराब होती है कि तभी जोंगजिन को जो है लिंशी का कॉल आता है। लिंशी उससे कहती है कि मैं तुम्हारे लिए मेडिसिन लेकर आई हूँ, तुम्हारी डॉर्मेट्री रूम के बाहर मैं खड़ी हुई हूँ।
कि तभी वहाँ पे शिनकाई जो है सुन लेता है और अपनी टूटी हुई टांग के साथ भागते हुए लिंशी के पास पहुंच जाता है। वहीं पे लिंशी जैसे ही उसकी टूटी हुई टांग देखती है तो बोलती क्या हुआ है तुम्हें।
जहाँ पे शिनकाई उसे बताता है कि कुछ नहीं, बस चोट लगी है, थोड़ी सूजन आई है। वहीं पे जोंगजिन भी पहुंच जाता है। तभी वहाँ पे लिंशी उसकी चोट को देखते हुए बोलती है कि मुझे नहीं लगता कि तुम्हारी चोट जो है इतनी आसानी से ऐसे डॉर्मेट्री रूम में रहकर ठीक हो पाएगी, तुम्हें जो है मेडिकल रूम जाना चाहिए। जहाँ पे शिनकाई सुनने के बाद काफ़ी खुश हो जाता है। उसे लगता है कि लिंशी जो अपने कंधे पर उसे संभालते हुए उसे लेकर जाएगी। वहीं पे जोंगजिन को ये देखकर काफ़ी जेलसी फील हो रही होती है कि तभी वो लिंशी को साइड हटाता है और शिनकाई को जो अपनी बाहों में भरकर मेडिकल रूम लेकर चला जाता है। वहीं पे वो दोनों जो है बेड पर लेटे होते हैं क्योंकि वहीं पे हमें पता चलता है कि जोंगजिन को भी जो है काफ़ी तेज़ बुखार है। वहीं पे डॉक्टर दोनों को इंजेक्शन लगाने के बारे में, जहाँ पे ये सुनने के बाद शिनकाई कहता है कि डॉक्टर मुझे तो बस हल्की सी चोट लगी है, इसको ज़्यादा तेज़ बुखार है तो आप इंजेक्शन इसको लगाइए। जहाँ पे जोंगजिन कहता है कि नहीं डॉक्टर मुझे तो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं हुआ है, ये बुखार वुखार नहीं है, आप जो है शिनकाई को इंजेक्शन लगाइए, इसके पैर में ज़्यादा चोट लगी है। कि दोनों बहस कर रहे होते हैं। इसी दौरान लिंशी को काफ़ी गुस्सा आ जाता है, वो चिल्लाते हुए बोलते कि दोनों चुप हो जाओ। वहीं पे वो डॉक्टर से बोलते कि डॉक्टर प्लीज़ इन दोनों का ख्याल रखना। और फिर थोड़े समय बाद फाइनली दोनों सो जाते हैं। फिर लिंशी जो है जोंगजिन का बुखार चेक करती है, बुखार उसका उतर चुका होता है। फिर वो उसके माथे पर हाथ रखकर चेक करती है तो उसकी बॉडी जो है गर्म हो रही होती है। जहाँ पे लिंशी हैरान होती है कि ये कैसे हो रहा है। वहीं पे जोंगजिन की जो है अचानक से आंख खुल जाती है, वो लिंशी की तरफ देख रहा होता है। वहीं पे लिंशी की नज़र जैसी पड़ती है तो वो अचानक से घबराहट के मारे अपना हाथ हटा देती है। फिर वहीं पे जोंगजिन जो है उसको अचानक से फ़ोन पे मैसेज आता है कि उसका छोटा भाई लूची अब्रॉड से वापस आ गया है। ये न्यूज़ जो है वो लिंशी को देता है। लिंशी को बताता है कि तुम फाइनली अब मेरे छोटे भाई लूची से मिल सकती हो क्योंकि वो अब्रॉड से फाइनली वापस आ गया है। जिसे सुनने के बाद लिंशी जो है काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है। वो कहती है कि क्या सच में मैं उससे मिल सकती हूँ। और फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे सभी लोग जो है क्लास में बैठकर टेस्ट दे रहे होते हैं और फिर थोड़ी देर बाद उनके टेस्ट का रिजल्ट भी आ जाता है। शिनकाई जो है अपने टीचर के पास जाता है अपने टेस्ट का रिजल्ट देखने के लिए, तो उसका टीचर उसे बताता है कि तुम्हारी रैंक कुछ खास नहीं आई है, लेकिन तुम्हारे जो मार्क्स है वो काफ़ी इंप्रूव हुए हैं। और फिर वहीं पे वो अपने टीचर से बोलता है कि जोंगजिन के मार्क्स कितने आए हैं। वहीं पे वो जो है काफ़ी एक्साइटेड होकर उसके मार्क्स चेक करता है। जहाँ पे उसके टीचर बोल रहा होता है कि तुम ना चेक करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वहीं पे जब उसे पता चलता है कि जोंगजिन जो है इस बार भी फर्स्ट आया है, तभी उसका टीचर बताता है कि उसने इस बार कुछ ज़्यादा ही इंप्रूवमेंट दिखाई है अपने मार्क्स में। जहाँ पे ये जानने के बाद जो है शिनकाई काफ़ी ज़्यादा निराश हो जाता है। फिर वो भागा वो जो है लिंशी के क्लास में जाता है। वो जैसे ही क्लास में जाता है तो उसे लिंशी नज़र नहीं आती है। तभी वो म्यान से पूछता है कि लिंशी कहाँ है। जहाँ पे म्यान बोलती है कि वो तो जोंगजिन के साथ बाहर चली गई। जहाँ पे वो पूछता है कि कहाँ गई है, क्या तुम्हें कुछ पता है। जहाँ पे म्यान के पास कोई स्नैक्स और कोल्ड ड्रिंक्स होती है तो वो शिनकाई से बोलती है कि पहले तुम्हें ये खरीदने होंगे, मैं तभी तुम्हें बताऊंगी। जहाँ पे शिनकाई जो है उसे खरीद लेता है और कहता है कि क्या तुम अब मुझे बताने का कष्ट करोगी। जहाँ पे फिर म्यान उसे बताती है कि हाँ लिंशी जो है जोंगजिन के साथ उसके घर गई है क्योंकि आज जोंगजिन का छोटा भाई आने वाला है, तो लिंशी जो उससे मिलने गई है। जहाँ पे शिनकाई हैरान हो जाता है तभी वो कहता है कि उसके छोटे भाई से क्यों मिलने गई है। जहाँ पे जो म्यान है वो कहती है कि ये बात तो तुम अगर लिंशी से पूछो तो ज़्यादा अच्छा रहे। और फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहाँ पे जोंगजिन और लिंशी जो है लूची से मिलने के लिए जा रहे होते हैं जोंगजिन के घर। वहीं पे लिंशी ने जो है लूची के लिए एक गिफ्ट भी ले रखा होता है। वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड और नर्वस भी होती है। वहीं पे वो कहती है कि मैंने जो तुम्हारे भाई के लिए गिफ्ट लिया है क्या उसे पसंद आएगा।
वहीं पे कहती है उसे पसंद नहीं आया तो वहीं पे वो कहती है उसका फेवरेट फूड क्या है, चलो हम उसका फेवरेट फूड लेकर आते हैं। वो जैसे जारी होती है तो जोंगजिन उसका हाथ पकड़ कर उसे रोक लेता है, कहता है कि तुम इतनी नर्वस और इतनी एक्साइटेड क्यों हो, काम डाउन लिंशी। जहाँ पे लिंशी कहती है कि मैं एक्साइटेड हूँ बहुत ज़्यादा क्योंकि आज मैं पहली बार तुम्हारे भाई से मिलने वाली हूँ, मैं बहुत ज़्यादा क्यूरियस हूँ उसे हक करने के लिए। फिर तभी वो दोनों जब इतनी बातें कर रहे होते हैं तो अचानक से जोंगजिन का जो भाई होता है छोटा लूची, वो लिंशी को आवाज़ मारता है दीदी कहकर। जहाँ पे लिंशी जब उसकी आवाज़ सुनती है और उसकी तरफ देखती है तो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती है, उसके चेहरे पे एक बहुत ही बड़ी स्माइल आ जाती है, मानो जैसे उसे उसका भाई मिल गया हो। और दोस्तों यहीं पर एपिसोड 10 की एंडिंग हो जाती है। तो दोस्तों मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एपिसोड 11 की हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको ये वीडियो और इस एपिसोड की हिंदी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी comment बॉक्स में comment कर जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। And thanks for watching my video.